Hi everyone, आज हम देखेंगे कैसे हम split ends को प्रिवेंट और फिक्स कर सकते हैं। पर पहले हम जानते हैं split ends होते क्या हैं। जब हमारे हेयर को enough nourishment and enough moisture नहीं मिलता है तो वो स्प्लिट हो जाते हैं, जिसे हम split ends कहते हैं। जनरली ये heat, dust, pollution and chemicals की वजह से होते हैं। तो अब देखते हैं कुछ इजी रेमेडीज़ जो ईजिली split ends होने से रोकने में हेल्प करेंगे। सबसे पहला है oil massage. Scalp and head पे मसाज करने के लिए वार्म कोकोनट ऑयल यूज़ करेंगे। इस ऑयल से हम स्कैल्प पे तो मसाज करेंगे ही, साथ में हेयर टिप्स तक भी लाएंगे और वहाँ भी जेंटली मसाज करेंगे। ये हेयर कंडीशन करेगा और सॉफ्ट बनाएगा, जो कि split ends प्रिवेंट करेगा। डलनेस एंड हेयर फॉल भी रिड्यूस करने में हेल्प करेगा ये। अब चाहे ओवरनाइट रखो या वन टू आवर्स बाद इसे वॉश कर लो। नेक्स्ट रेमेडी है हनी, क्योंकि ये नेचुरल हीलर होता है जो मॉइस्चर लॉस होने से प्रिवेंट करता है। Honey, curd and olive oil लेकर मिक्स करेंगे और अच्छे से स्कैल्प पे जेंटली मसाज करते हुए अप्लाई करेंगे। स्कैल्प के साथ ये हमें हमारे पूरे हेयर लेंथ पे भी अप्लाई करना है। थर्टी टू फोर्टी मिनट्स इन्हें लगे रहने देंगे और इसके बाद वार्म वाटर से वॉश कर लेंगे और इसके बाद हम shampoo करेंगे। अननेसेसरी split ends प्रिवेंट करने का एक और स्टेप जो कि हेयर वॉशिंग से रिलेटेड है वो ये कि अगर आप रोज़ या वीक में तीन से चार बार हेयर वॉश करते हैं तो ये split ends को आमंत्रित करना है और हेयर को सुपर ड्राई बनाना है। वीक में एक बार ही हेयर वॉश करें या ज़्यादा से ज़्यादा दो बार, बस उससे ज़्यादा नहीं। इस तरह से आप बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होने से प्रिवेंट कर पाएंगे। सल्फेट, पैराबेन वाले shampoo, कंडीशनर किसी भी कॉस्ट पे अवॉइड करें। ये इंग्रेडिएंट्स हेयर से नेचुरल ऑयल स्ट्रिप करते हैं और ज़्यादा ड्राइनेस कॉज करते हैं। इसलिए आज के हमारे sponsor Love Beauty and Planet मुझे पसंद है।
मैंने इनके प्रोडक्ट्स के बारे में पहले भी बात किया है और सच में इनके प्रोडक्ट्स बहुत जेन्युइन होते हैं। Love Beauty and Planet curry leaves, vegan biotin and mandarin orange shampoo and conditioner hair growth boost and split ends visibly reduce करने के लिए डिज़ाइन किए गए हैं, जो कि नेचुरल इंग्रेडिएंट से बने हैं। इसमें pure curry leaf extracts hair growth boost करने के लिए and hundred percent vegan biotin hair density increase करने के लिए जाने जाते हैं। इस प्रोडक्ट की एक और अच्छी बात है इसकी खुशबू, जो कि मैंडरिन से आती है। ये मैंडरिन खास इटली से लाए जाते हैं और सच में इसकी खुशबू से आपका मूड चेंज हो जाएगा। shampoo अप्लाई करते टाइम एंड्स पे shampoo मत अप्लाई करो, क्योंकि जब हम इसे स्कैल्प पे अप्लाई करते हैं और रिंस करते वक्त वो ऑलरेडी एंड्स को क्लीन करते हुए जाते हैं, तो अगर हम एंड्स पे भी अप्लाई करेंगे तो वो एंड्स ड्राई कर देंगे और इनमें स्प्लिट एंड्स होंगे। मॉइस्चर रिस्टोर करने के लिए ज़रूरी है कंडीशनर हेयर लेंस पे अप्लाई करना, क्योंकि सिर्फ shampoo से हेयर ईजिली ड्राई हो जाते हैं और प्रोन टू स्प्लिट एंड्स हो जाते हैं। लेंस पे इवनली कंडीशनर अप्लाई करने के बाद टू थ्री मिनट्स रखें और फिर वॉश कर लें। मेरी फेवरेट हाइड्रेटिंग ट्रिक जो मैं हमेशा करती हूँ, शावर के एंड में कोल्ड शावर। ये क्यूटिकल्स एंड मॉइस्चर को सील करते हैं। इसके रेगुलर यूज़ से tips protected and split end seal होंगे और आप यहाँ देख सकते हैं मेरे बालों में बिल्कुल भी स्प्लिट एंड्स नहीं है। अब बिना अनवांटेड हेयर कट्स के gorgeous, long and beautiful hair enjoy कर सकते हैं। इनके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, इनकेस आप ट्राई करना चाहें तो ट्राई कर सकते हैं। शावर के तुरंत बाद कैसे हम हेयर को ट्रीट करते हैं उन पर भी डिपेंड करता है स्प्लिट एंड्स प्रिवेंट करने में। अब ये तो पता ही होगा जब हमारे हेयर वेट होते हैं तो वो मोर प्रोन होते हैं ब्रेकेज के। रेगुलर टॉवल भी फ्रिज एंड स्प्लिट एंड्स का रीज़न हो सकता है। हेयर के लिए most gentle option microfibre towel या सॉफ्ट टी शर्ट है। इनसे केयरफुली टॉवल ड्राई करें। स्प्लिट एंड्स प्रिवेंट करने के लिए heating tools, blow dryer, straightener avoid करें। सॉफ्ट पिलो कवर्स यूज़ करें ताकि फ्रिक्शन अवॉइड हो। हमारे ब्रशिंग टेक्निक और कौन सा हम ब्रश यूज़ करते हैं इस पर भी डिपेंड करता है। ये भी स्प्लिट एंड्स का रीज़न हो सकते हैं। आपका कोई भी हेयर टाइप हो, वाइड टूथ कोम में इन्वेस्ट करें।
हमेशा डिटेंगल करते वक्त जेंटल रहें, एंड से स्टार्ट करें और कहीं ज़्यादा उलझे हों तो उस पर्टिकुलर एरिया पे कंडीशनर अप्लाई करो, फिर जेंटली डिटेंगल करें बिना खींचे। जैसे ही डिटेंगल हो जाएं कोम करना बंद कर दो, क्योंकि जितना फ्रिक्शन आप क्रिएट करोगे वो उतना प्रोन होंगे, क्यूटिकल्स डैमेज होंगे। लास्ट एंड इम्पॉर्टेंट फैक्टर है फूड। इसमें सबसे पहले है हाइड्रेटेड रहना। स्पेशली विंटर्स में इनफ वाटर कंज्यूम करना इम्पॉर्टेंट है। ये split ends and dryness prevent करेंगे। हाइड्रेटेड रहने के साथ ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटीन खाना। हेयर ग्रोथ के लिए प्रोटीन इंटेक एसेंशियल है, इसलिए ये ज़रूरी है higher amount of protein intake करना। ये आपको नट्स, बीन्स एंड सीड्स के थ्रू मिल जाएंगे। और प्रोटीन के अलावा आयरन कंज्यूम करना भी ज़रूरी है। आयरन डेफिशिएंसी से हेयर फॉल होता है, इसके लिए आप pumpkin seeds, peanuts, dates, raisins regularly खाएं। मैंने जो भी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में शेयर की है, अगर आप वो अच्छे से फॉलो करेंगे तो आपको स्प्लिट एंड्स का इशू नहीं होगा। पर अगर आपके ऑलरेडी बहुत ज़्यादा स्प्लिट एंड्स हो गए हैं तो इन्हें remove करने का एक ही तरीका है, वो है उन्हें ट्रिम करना। सबसे बड़ी गलती जो अक्सर लोग करते हैं कि लेंथ कम ना हो जाए इसके डर से उन्हें कट नहीं करते हैं। आप जितने टाइम के लिए स्प्लिट एंड्स रहने देंगे वो धीरे धीरे ऊपर की तरफ स्प्लिट होके उस पूरे स्ट्रैंड को डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो अगर ये थोड़े बहुत स्प्लिट एंड्स आपके कुछ बालों पर ही हैं तो आप सीजर से इंडिविजुअल स्प्लिट एंड्स को कट कर लो। इसके लिए थोड़ा टाइम और बहुत सारा पेशेंस रख के खुद करना पड़ेगा। इससे हेयर लेंथ ज़्यादा हेल्दी और कम स्प्लिट एंड्स होंगे। दोबारा आपके स्प्लिट एंड्स ना हो इसके लिए मैंने जो आपको प्रोडक्ट्स और टिप्स बताए हैं उन्हें आप फॉलो करें। इससे आपके हेयर टिप्स हेल्दी रहेंगे और स्प्लिट एंड्स कंट्रोल में। स्प्लिट हेयर कोई डिसीज़ नहीं है, ये टोटली लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है। आप थोड़ा सेंसिटिव बने, इसके बारे में अपने वेज को चेंज करें और केयरफुली अपने हेयर को हैंडल करेंगे तो soft, shiny and silky hair enjoy करेंगे। I hope आपको इस वीडियो से कोई ना कोई सोल्यूशन या इन्फॉर्मेशन ज़रूर मिली हो। वीडियो यूज़फुल रही हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video. I will see you in my next one. Bye.
I'm overheated.